Good morning students, how you all are? So बहुत दिनों बाद मिल रहे हैं वीडियो पे, है ना? बहुत दिनों बाद आवाज़ सुन रहे हो मेरी। कैसे हो आप सब लोग? बढ़िया बेटा। चलो आज हम ना लेसन नंबर फोर करने जा रहे हैं, early states of political system in India. पुराने समय में जो है आ, हमारे भारत में जो राजनीति होती थी वो उसका उसकी क्या व्यवस्था थी, किस तरीके से राजनीति थी, राजनीति होती थी, उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। We get about the political system and institution from the Vedas, epics and Buddhist text. हमें जो पॉलिटिकल सिस्टम है यानी राजनीति से जो सिद्धांत है, यानी जो उनके आ, जो सिस्टम पूरा चल रहा था वो वो हमें कहाँ से पता पड़ता है? वेदों से, और जो बुद्धिस्ट लोग हुआ करते थे, और जो एपिक्स यानी जो सिद्धांत बने हुए थे उनसे। और टेक्स्ट का मतलब वो लिखित में विद्यमान है। In the Rig Vedic period और Vedic period the form of statehood was similar to that the of कबीलाई rules. पुराने समय में कैसे होता था, जैसे आज हमारा समाज है, है ना, सबका अपना अपना एक समाज होता है, जैसे कि जैनी समाज अलग है, राजपूत समाज अलग है, क्षत्रिय समाज अलग है, है ना, ब्राह्मण समाज अलग है। तो उसी तरीके से पुराने समय में क्या होता था, कबीलाई कबी कबीले होते थे, है ना, जहाँ पर एक साथ लोग इकट्ठा करके एक कबीले दो कबीले बनते थे। Its head was called Rajanya who was be elected. जैसे कि आज हम जो है अपने समाज के जो सेक्रेटरी होते हैं उन सबको चुनते हैं ना, जो बड़े बड़े लोग होते हैं पद पे, और फिर वो जो है सारी समाज की व्यवस्था बनाते हैं। उसी तरीके से उस समय में जो है राजन्या होते थे, उनको भी जो है चुना जाता था। Political organisation like Sabha and Samiti existed. अब उन पॉलिटिकल जो संस ऑर्गेनाइजेशन था पूरा, उसमें सभा और समिति दोनों हुआ करते थे। सभा का मतलब जहाँ सारे लोग एक साथ इकट्ठे होते हैं, समिति का मतलब जहाँ सिर्फ कमेटी मेंबर्स होते हैं, ठीक है। This community was also called Vish. अब इस कम्युनिटी कम्युनिटी को क्या बोला जाता था? विश बोला जाता था। विश मतलब वो इच्छा वाला विश नहीं, इस विश का मतलब है जहाँ सारे सारे लोग एक साथ समाहित होकर के बात करते हैं। Afterwards different type of political system were implemented in India. इसके बाद में बहुत सारे पॉलिटिकल सिस्टम जो है वो हमारे भारत में लागू होने लग गए, ठीक है। अब इसमें आपको दिया जा रहा है कि आप एक सोचिए, how is the leader selected in the present age in India. आज भारत भारत में वर्तमान समय में जो है जो लीडर्स होते हैं वो कैसे चुने जाते हैं। अब उस समय की हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पर बात कर रहे हैं जनपद।
About 1000 BC the earlier states of different clans were established in Punjab and the Ganges river area. बहुत सारे जो स्टेट थे जो डिफरेंट डिफरेंट इस्टेब्लिश हुए थे वो सब लोग कहाँ थे? पंजाब, पंजाब के आसपास और गंगा रिवर के आसपास। These were called जनपद। ये सब क्या कहलाते थे? जनपद कहलाते थे। जनपद वॉज the area और place of a person's habitat. अब जनपद को क्या बोला जाता है? देखिए, ऐसे लोग जहाँ जो लोग इकट्ठे होकर के रहते हैं, एक ही समाज के रहते हैं और वो लोग जो है खेती-बाड़ी करते हैं। The wa-, the word janpad is used in the sense of state. अब जनपद को किस तरीके से बोला जाता है? राज्य के तौर पर बोला जाता है। Janpad was a state system that was very unique from the clan society of Rigvedic age. Clan का मतलब बिल्कुल जो है वो व्यवस्थित जो सोसाइटी होती है उस तरीके से उसको बोला जाता है। और जनपद जो है एक बड़ा राज्य की तरह होता है जिसको ऋग्वैदिक में क्या बोला गया है? क्लेन सोसाइटी बोला गया है। It includes the state of different groups like Kuru and Panchal. अब इनको इसमें जो है स्टेट्स के ग्रुप हुआ करते थे और उनको वो क्या कहलाते थे? कुरु और पंचाल। अब जनपद के बाद आ रहा है महाजनपद। जैसे कि हमारे क्या होता है, हमारा आप देखोगे कि पहले जो है, अ, नगरपालिका फिर कार्यपालिका, ठीक है। नगरपालिका न, नगर के लिए काम करती, कार्य का, कार्यपालिका उनके कार्यों को नियंत्रण करती है। तो यहाँ पर महाजनपद around six century about six Mahajanapada, sixteen Mahajanapada have been found in India. छः अराउंड छः सेंचुरी यानी जहाँ जब सिक्स सेंचुरी चल रही थी उस समय में सोलह महाजनपद हमारे इंडिया में थे। Some of these Mahajanapada were republics while some were monarchy type of states. Monarchy type of states का मतलब जो, जो, अ, राज्य अलग-अलग हिस्सों में बटे हुए होते हैं। These Mahajanapada are outlined in the following table. ये जो महाजनपद है वो यहाँ पर आपको बताए गए हैं। अब देखो यहाँ पे सिक्सटीन महाजनपद हैं, महाजनपद और उनकी राजधानी, कैपिटल मतलब राजधानी, और करंट में आज की डेट में वो कहाँ पर है उसके बारे में बताया हुआ है। जैसे कि एक दो मैं आपको बताती हूँ। अंगा चंपा आज कहाँ पर है? ईस्ट बिहार में। वाजी वैशाली आज कहाँ पर है? नॉर्थ बिहार में, ठीक है। ऐसे ये सिक्सटीन दे रखे हैं। ये आप एक काम करेंगे, अपनी सी डब्ल्यू की नोटबुक में सिक्सटीन महाजनपद चैप्टर नंबर फोर लिख करके ये टेबल बनाएंगे, ठीक है।
ये अब और अब आ जाइए, ये देखिए ये मैप है, मेजर जनपद, महाजनपद एंड सिटीज़। अब ये सिटीज़, जनपद और ये सब इसके अंदर बताए हुए हैं। आप अपनी मैप, मैप बुक लेंगे और भारत का नक्शा, इंडिया का मैप निकाल के सेम जैसा इसके अंदर बताया गया है वैसे वैसे आप इसको फिल करेंगे। Is that clear? चलिए अब आ जाइए मोनार्ची। मोनार्ची स्टेट सिस्टम, यानी कि भारत में किस तरीके से अलग-अलग जो है वो राज्य बनाए गए थे। The state in which the king was chief was called monarchy. ऐसा राज्य जहाँ पर राजा जो है वो मुख्य होता है वो मोनार्ची कहलाता है। Among the Mahajanapadas of this time there was competition for power which mainly consisted of four powerful state Magadh, Kosal, Vatsa, Avanti, in which Magadhas eventually become famous as a powerful state. अब पुराने समय जैसे आज जो है, जिस तरीके से सारे लोग जो है, एक साथ रहते हैं, उस समय में क्या होता था, सभी लोग जो है वो अपनी अपनी पावर दिखाने की कंपटीशन करते थे और अपने अपने स्टेट को लेकर के बहुत कॉन्शियस रहते थे। तो उसमें सबसे ज़्यादा जो फेमस था वो था मगध। अभी आप पढ़ने जा रहे हैं मगध के बारे में। Magadh, at the time of Buddha in monarchy state system Magadh became powerful Mahajanapada. Buddha के टाइम पर, लॉर्ड बुद्धा के टाइम पर जो है मगध जो है वो एक पावरफुल महाजनपद था। Three powerful dynasty ruled over Magadh. तीन जो राज डायनेस्टीज है यानी जो उपराज्य है वो इसमें बहुत पावरफुल माने जाते थे। और वो उसमें सबसे पहले कौन से हैं? Haryanka dynasty. Bimbisara was founder of this dynasty. इस राज्य के जो फाउंडर थे यानी जो जिन्होंने इसका, इसकी खोज की वो थे Bimbisara. Headquarter capital of Magadh was Rajgir, Girivar, Girivraj, which was situated on the bank of Ganga and Son River. After him, his son Ajatashatru came to power and made Pataliputra his capital. देखो बिम्बिसार ने, बिम्बिसार ने जो है इसकी, इसकी खोज करी। उन्होंने मगध की राजधानी क्या बनाई थी? राजगिरी बनाई थी और गंगा नदी के किनारे पर इसको इस्टेब्लिश किया था, ये सिचुएटेड थी। लेकिन आ, आप बाद में जो है उनके जो शत, उनके जो बेटा है अजातशत्रु वो पावर में आए और उन्होंने इसकी राजधानी किसको बनाई? पाटलिपुत्र पटना को। He fought a war with Vajji union and defeated Lichhavi's. In this way he extend the rule of Magadh. अब उन्होंने जो है वो युद्ध किया था वाजी से और फिर उसके बाद वहाँ पर हार करके लिछिया, लिचिसियावास में हार गए और उसके बाद उन्होंने अपने रूल को आगे यानी जो भी नियम कानून थे उसको आगे बढ़ा दिया। अब है Nag dynasty. Nag dynasty came to power after Haryanka dynasty which includes king named Shishunaga who was associated with Buddha religion. Third है Nanda dynasty. Nanda dynasty establish by Mahajanapada was most powerful. Mahajan Mahapadma Mahanand is considered to be the first Indian emperor. During his time, Magadh had become the most powerful state of India. At the time of Alexander's invasion of India, Magadh was ruled by king named Dhananand of Nand dynasty. ठीक है, जब अलेक्जेंडर जो है हमारे देश में आया था उससे पहले मगध राज्य पे कौन शासन कर रहा था? धनानंद शासन कर रहे थे। अब आ रही है बात रिपब्लिक की यानी प्रजातंत्र की। और republic is a state directly और indirectly ruled by head who is elected by the people. एक प्रजातंत्र राज्य जो है वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली किसके द्वारा चलाया जाता है? जो जो उसका जो हेड होता है वो किसके द्वारा? जनता के द्वारा यानी लोगों के द्वारा चुना जाता है। The people, the republic was a significant feature of the ancient state and system of governance. Republic जो है वो एक ऐसा भाग है जो पुराने समय से चला आ रहा है और इसका सिस्टम का एक तरह से सरकार द्वारा चलाया जाता है। The common meaning of Gana is mass. और ये किसमें गिनती होती है? गण में यानी कि मास में, जहाँ सब लोग एक साथ इकट्ठे होते हैं और प्रमोट होते हैं। The state run by more than one member can be called a republic. और राज्य में एक से अधिक लोग जब आ जाते हैं तो क्या कहा जाता है? रिपब्लिक कहा जाता है। At this time there were some state in which the king was chosen by the people. ऐसे ही पुराने समय में राजा जो है वो किसके द्वारा चुना जाता था? लोगों के द्वारा। Such a state was called republic. ऐसे स्टेट को क्या बोला जाता है? Republic. There was, there were republics of Licchavi of Vaishali, Shakyas of Kapilvastu, Videha of Mithila, Malla of Kushinara etcetera. ये कुछ तरह के रिपब्लिक स्टेट आपको बताए हुए हैं। In such a system of affair each member was given the statue of king. अब इसमें से कुछ लोगों ने क्या किया था? स्टैचू ऑफ किंग का नारा बताया था।
Know this Gana Gana word was used of group of many members. देखो मैंने आपको बताया था ना, जहाँ पे बहुत सारे लोग एक साथ इकट्ठे होते हैं उसको गना बोलते हैं। गना मीन्स ऑर्गेनाइजेशन और ग्रुप। गना का मतलब क्या होता है? या तो ऑर्गेनाइजेशन या ग्रुप। संघ, संघ का मतलब संघ मीन और ऑर्गेनाइजेशन और असेंबली। संघ का मतलब होता है सभा। होप सो कि आपको यहाँ तक का चैप्टर समझ में आया होगा। आप इसको ध्यान से पढ़ेंगे, कोई भी दिक्कत होती है तो आप मुझसे फील फ्री पूछ सकते हैं। ओके बेटा, बाय बाय।